आज हम बात करेंगे यूवी विजिबल spectroscopy में effect of substituents on pi pi star transition. सबसे पहले हम देखते हैं कि ये फर्स्ट ग्राफ है, जैसा कि हमने यूवी विजिबल spectroscopy के लिए बात की थी कि इसमें जो स्पेक्ट्रम होता है वो हमें मिलता है लैम्डा वर्सेस ई। ई जो है ये है मोलर एब्जॉर्बेंस या जिसे हम इंटेंसिटी भी कहते हैं। तो ये इसमें हमें जब स्पेक्ट्रम मिला तो ये वाला ये नॉर्मल स्पेक्ट्रम है जो हमें ई वर्सेस लैम्डा मिलता है। कई बार कुछ सब्सटीट्यूएंट्स ऐसे होते हैं जिनकी वजह से ये लैम्डा की या ई की वैल्यू में चेंज आ जाता है और ये अपनी ओरिजिनल जो इसकी पोजीशन होनी चाहिए उससे ये शिफ्ट हो जाता है, जैसे कि हम इन सभी स्पेक्ट्रम में देख रहे हैं। तो सबसे पहला हम देखते हैं यहाँ इस वाले आ, इसमें हम देख रहे हैं कि लैम्डा जो है ये लैम्डा मैक्स की वैल्यू है और ये लैम्डा मैक्स की वैल्यू हम क्या देख रहे हैं, टूवर्ड्स राइट, राइट की तरफ ये शिफ्ट हो रही है। ऐसी शिफ्ट्स को हम कहते हैं बैथोक्रोमिक शिफ्ट या रेड शिफ्ट। यानी कि कुछ सब्सटीट्यूएंट्स ऐसे होते हैं अगर वो किसी मॉलिक्यूल में हैं, प्रेजेंट हैं, तो वो उसकी लैम्डा मैक्स की पोजीशन को टूवर्ड्स राइट शिफ्ट कर देते हैं। ऐसी शिफ्ट को कहते हैं बैथोक्रोमिक शिफ्ट या फिर रेड शिफ्ट। जैसे हम एग्जांपल देखते हैं बेंजीन का। बेंजीन में दो सौ चौवन नैनोमीटर पे लैम्डा मैक्स मिलता है, ये मिली माइक्रोन और नैनोमीटर सेम थिंग है। तो बेंजीन में दो सौ चौवन मिली माइक्रोन या नैनोमीटर पे हमें लैम्डा मैक्स मिलता है। लेकिन अगर हम टॉल्यूइन में देखें, यहाँ पर जो सब्सटीट्यूएंट है ये है मिथाइल ग्रुप। तो मिथाइल ग्रुप जैसे ही बेंजीन में ऐड है, यानी कि यहाँ पर अटैच्ड है, बेंजीन रिंग जो है उस पर मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है, तो इस टॉल्यूइन मॉलिक्यूल में जो लैम्डा मैक्स की वैल्यू आती है वो आती है 261 मिली माइक्रोन। इस तरह की शिफ्ट रेड शिफ्ट इसलिए कहलाती है, बैथोक्रोमिक शिफ्ट इसका नाम है, और रेड शिफ्ट इसलिए कहलाती है क्योंकि अगर हम स्पेक्ट्रम में देखें तो विबग्योर यानी कि जो कलर होंगे वो टूवर्ड्स रेड बढ़ते जाएंगे। सेकंड आते हैं हाइपोक्रोमिक शिफ्ट या ब्लू शिफ्ट। तो कुछ सब्सटीट्यूएंट्स या क्रोमोफोर्स ऐसे होते हैं जो लैम्डा की ओरिजिनल पोजीशन को लेफ्ट की ओर शिफ्ट कर देते हैं, या हम कह सकते हैं कि लैम्डा मैक्स की वैल्यू को डिक्रीज कर देते हैं। तो यहाँ पर एक ही जैसे स्पेक्ट्रम है ई और लैम्डा के बीच में, वेवलेंथ और इंटेंसिटी के बीच में, ये इसका आइडियल या ओरिजिनल जो इसका बैंड है वो है। जैसे हम देखें ये डैश्ड लाइन, इस डैश्ड लाइन में हम देख रहे हैं कि लैम्डा मैक्स की जो ई मैक्स है उसकी पोजीशन तो सेम है, दोनों की जो हाइट है वो सेम है, दोनों बैंड्स की पीक सेम है, लेकिन जो ये लैम्डा मैक्स है उसकी वैल्यू डिक्रीज्ड मिल रही है या लेफ्ट हैंड की तरफ हमें शिफ्ट हुए हुए दिख रही है। तो ऐसी शिफ्ट को हम कहते हैं हाई हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट या ब्लू शिफ्ट, जैसे अगर हम आर बैंड की बात करें एसिड एल्डिहाइड की, तो इसमें अगर हम हेक्सेन में इसका स्कैन करते हैं स्पेक्ट्रम तो 293 नैनोमीटर पे हमें बैंड मिलता है और एसिड एल्डिहाइड का ही अगर हम आइसोऑक्टीन में स्कैन करते हैं तो हमें 289 नैनोमीटर पे लैम्डा मैक्स मिलता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि लैम्डा मैक्स की वैल्यू डिक्रीज हो गई, ये हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट है। और ब्लू शिफ्ट हमने इसलिए कहा इसको कि ये स्पेक्ट्रम में टुवर्ड्स ब्लू एंड हमें शिफ्टिंग दिखाई देती है। नेक्स्ट आते हैं, कई बार लैम्डा मैक्स की वैल्यू सेम रहती है, उसमें कोई चेंज नहीं आता, लेकिन ई मैक्स की वैल्यू बढ़ जाती है। जैसे हम यहाँ देख रहे हैं तो जो मैक्सिमा है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया, it means ई की वैल्यू जो पहले यहाँ थी वो अब ई की वैल्यू हमें यहाँ मिल रही है, तो ई की वैल्यू ई मैक्स की वैल्यू में चेंज आया है। ऐसे शिफ्ट्स को हम कहते हैं हाइपरक्रोमिक शिफ्ट या हाइपरक्रोमिक इफेक्ट। जैसे बेंजीन का बैंड अगर हम देखें तो 204 ई मैक्स की वैल्यू इसकी थी और टोल्यूइन का देखें तो 225 वैल्यू हमें मिलती है, यानी कि ई मैक्स की वैल्यू में इतना इंक्रीज हुआ है, तो इसे हम कहते हैं हाइपरक्रोमिक इफेक्ट। इसी तरह से है हाइपोक्रोमिक शिफ्ट। हाइपोक्रोमिक शिफ्ट में जो ई मैक्स की वैल्यू है वो डिक्रीज्ड हमें मिलती है, घटी हुई मिलती है, लोअर हो जाती है वैल्यू, तो इसको हम कहते हैं हाइपोक्रोमिक। जैसे बेंजीन की हम बात करें, बेंजीन में 204 नैनोमीटर, सॉरी 204 ई मैक्स की वैल्यू आ रही थी, जो अगर हम फिनाइल क्लोराइड में देखें या बेंजाइल क्लोराइड में अगर हम देखें तो ये वैल्यू आती है 190, 190। तो ये हम देख रहे हैं कि ई मैक्स की वैल्यू इसमें डिक्रीज हुई है। तो ये कुछ सब्सटीट्यूएंट्स हैं, जैसे मिथाइल ग्रुप यहाँ पे था, इसने क्या किया, रेड शिफ्टिंग का काम किया या लैम्डा की वैल्यू को, लैम्डा मैक्स की वैल्यू को इंक्रीज किया। वही मिथाइल ग्रुप अगर बेंजीन में ऐड हो रहा है टोलुइन में तो वो हमें ई मैक्स की वैल्यू इंक्रीज करके दिखा रहा है। तो हर सब्सटीट्यूएंट के अलग अलग इफेक्ट आते हैं, कभी बैथोक्रोमिक शिफ्ट करता है, कभी हिप्सोक्रोमिक और मे बी कि हाइपरक्रोमिक और हाइपोक्रोमिक इफेक्ट भी शो करे। तो ये आज हमने देखा effect of substituents on pi pi star transition. Thank you.